साथियों नमस्कार। साथियों, यदि आप फिनो पेमेंट बैंक की CSP चलाते हैं या किसी भी बैंक की आप CSP चलाते हैं तो आपके लिए सूचना है कि देखिए किस तरह से जो है, जो बदमाश हैं, उचक्के हैं, ये लोग निशाना बना करके बैंक को लूट रहे हैं। देखिए खबर जो है मुजफ्फरपुर बिहार से है, जो बड़े ही आसानी से जिस तरह से इन्होंने बैंक को लूटा, उतनी ही आसानी से पुलिस ने इनको गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार होने के बाद इन्होंने बहुत सारी चीज़ों को कबूल किया, जिसको देख करके आपको भी हैरत में पड़ जाएंगे कि कितनी आसानी से लोग प्लानिंग करते हैं और प्लान में बैंक के जो एम्प्लॉई हैं, जो बैंक में काम करने वाले लोग हैं, उनको चकमा दे करके ये लोग पैसा लूट लेते हैं। लेकिन पुलिस ने जो है साहस दिखाते हुए इनको आसानी से गिरफ्तार कर लिया। देखिए पूरा मामला जो आप देख सकते हैं यहाँ पर मुजफ्फरपुर बिहार से है। पुलिस ने मीनापुर में फिनो पेमेंट बैंक लूट कांड में बड़ा खुलासा कर लिया। इस मामले में पुलिस के पेशकश पेशकार पुत्र सानू के हत्यारे को भी पकड़ लिया। थाना क्षेत्र में गंज बाजार के पास छापेमारी के दौरान तीन अपराधी दबोचे गए, जिनके पास दो देसी हथियार और गोलियां भी जब्त किए गए। अपराधी के पास लूट की बाइक और मोबाइल भी पुलिस ने बरामद किया। एसएसपी जसवंत ने बताया कि काशगंज बाजार के पास गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने छापेमारी की, तभी भागते हुए तीन अपराधी शत्रुघ्न साहनी, अवधेश राय उर्फ बकरिया और पप्पू साहनी को गिरफ्तार किया है, जबकि उनके दो अन्य साथी फरार हो गए। एसएसपी ने बताया कि गिरफ्तारी के बाद की गई पूछताछ और शत्रुघ्न साहनी से खुलासा किया गया कि उसी गिरोह में 5 फरवरी को गंज बाजार स्थित फिनो पेमेंट बैंक में लूटपाट की थी। गिरफ्तार अपराधियों में से की गई अन्य कांडों की भी पुलिस ने तलाश की। दूसरी तरफ अहरियापुर थाना इलाके में गश्त के दौरान एक युवक को खदेड़ कर पकड़ा था, जो पुलिस को देखकर भाग रहा था। पूछताछ में पता चला कि वो पकड़ा गया युवक उत्कर्ष है, जो पेशकार पुत्र सानू हत्या कांड में शामिल था। पुलिस ने उसके पास भी एक देसी कट्टा बरामद किया गया है। साथियों, घटनाएं कैसे घटी इसके बारे में मैंने आपको पहले वीडियो बना करके बता चुका हूं। लेकिन बड़ी कामयाबी कि फिनो पेमेंट बैंक की जिन लोगों ने लूट लूट किया हुआ था वो लोग पकड़े गए। लेकिन अब से जो भी CSP संचालक हैं वो भी और जो भी लोग ब्रांच चला रहे हैं वो भी इन लूट करने वालों से काफ़ी सावधान रहें, सतर्क रहें, जिससे जो भी बैंकिंग की सुविधाएं हैं वह आम जीवन तक आसानी से पहुंचता रहे और मिलता रहे उन्हें। साथियों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।